Hey students, so every one of us wants to study for 10 to 12 hours, but we are not able to do that. So everybody must have heard of Pomodoro technique. नहीं सुना तो क्या होती है वो? आपको 30 मिनट्स के इंटरवल की पढ़ाई करनी होती है। That means after every 25 minutes you take a 5 minute break and then this 30 minute cycle keeps on repeating itself for the entire day. इस ये तभी सक्सेसफुल है जब आप दो चीजें इंश्योर करें। पहला, आपका जो पांच मिनट का ब्रेक है वो पांच मिनट का ही होना चाहिए। आप मान लीजिए तीन पोमोडोरो साइकिल्स के बाद डिसाइड करते हैं मुझे पंद्रह मिनट का ब्रेक लेना है, लंबा ब्रेक लेना है, तो पंद्रह मिनट का ब्रेक ही होना चाहिए। That is where determination comes to play. Second, आप जब पच्चीस मिनट पढ़ाई कर रहे हैं तो उसमें सब्जेक्ट चेंज वगैरह या फिर डिस्ट्रैक्शन वाला काम ना करें, एयरप्लेन मोड पे पढ़ाई करें। वैसे देखा जाए पच्चीस मिनट के लिए कंसंट्रेट करना किसी भी स्टूडेंट या ह्यूमन के लिए ज्यादा बड़ा काम नहीं है, और उसी में शिद्दत के साथ पढ़ाई करेंगे तो मन लगा के जब पढ़ाई करते हैं रिजल्ट तभी बनता है। वो पच्चीस मिनट आप एक सिंगल पर्टिकुलर एक्टिविटी के ऊपर जब फोकस करेंगे रिजल्ट बनेगा ही बनेगा, नहीं बनेगा ऐसा हो नहीं सकता। तो याद रखिए, कंसंट्रेट करिए और इसी को इंप्रूव करने की कोशिश करिए। पोमोडोरो टेक्निक 25:5 की रेशियो में है, आपका पेपर तीन घंटे का है। आप पर्सनली नोटिस करिए आप कब डिस्ट्रैक्ट होना शुरू होते हैं। तो अगर आपको लगता है आप चालीस मिनट के बाद डिस्ट्रैक्ट होना शुरू होते हैं तो आप पोमोडोरो को अपने हिसाब से मॉडिफाई करके 40:5 रेशियो में स्प्लिट करके काम करना शुरू करिए। But start doing it now. याद रखिएगा, बहुत सारे बच्चे कोशिश करते हैं पर कंटिन्यू नहीं कर पाते हैं। तो स्टार्ट मत करके मत छोड़िए, उसको एंड तक करिए, रिजल्ट तभी बनेगा। आप चमकेंगे तभी जब चमकने लायक काम करेंगे। अगर आप सिर्फ छू के भाग जाएंगे स्टार्ट रेखा को और एंड तक पहुंचे ही नहीं, तो यार रिजल्ट कैसे बनेगा। I hope this techniques help. Let me know in the comment section once you start doing it क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, and I keep giving you suggestions on the basis of the same. God bless, keep working hard.